हेलो फ्रेंज कल हम लोगोंने हम लोग कंडिशनल सेंटेंस पढ़ रहे थे जिसमें हम लोगोंने दो टैप के कंडिशनल सेंटेंस पढ़े थे कौनसी एक जो प्रजेंट कंडिशन को या फ्यूचर कंडिशन को शो करते हैं प्रजेंट फ्यूचर और दूसरा पढ़ाता हमने जो हमारी पास्ट कंडिशन को शो करते हैं जिसमें हमने पढ़ा था देखे ये दो टाइप के कंडिशनल सेंटेंसेस हमने पढ़े थे जिसको बोला जाता है रियल कंडिशन कैंडिशन मिन्स क्या कि अगर कोई काम future में हो रहा है ठीक है और किशी एक काम का होना कि दूसरे काम पर depend होता है तो हम क्या करते है रहां पर किसका यूज करते हैं जो citizen होती सोड़ी जो suppose ओनींट होती उसके साथ प्रजट हैं का इसके सास्थ that exist feel this in bar in the hammond second करते हैं थिकर प्रजयर सिंपल i n Neu कर रिल एम लोग समझ है थैं अभ इसको में पूरा Dentia थाइसे कर रही हूं फिर। हम SEW करते हैं यूज पाइड होती है यह किसी घरतना और मतलब कि पास्ट परुफर मगोस्ति कर दो जो सेटर इवेंट होती है उसके साथ हम यूझ कते हैं पासपल चीचर यह हम लोगोने समझा था ळॊब इसके बाद हम समझने वाले हैं किमेजिणर्य कंदीशन किन उपनासे लेकिन होती है कि इमेजि mm कंदीशन का और ना कि अगर ऐसा होता तो बैसा होता थिके जिससे कुछ लोग बोलते ना कि KaAS हम भी अमेरिका व्य होते तो हम इंगलीशा हती ठीक हें मतलब की हम इंगलेश समझते इजिली फीके तो वहां पे अमेरिका हेज вони कि हम इंग्लीष समझ तो यहाँ एंग्लिण सकते हो तो इसचिज को सोच सकते हो कि काश एसा हुआ होता लेकिन यहां हो नहीं स êtes ढब मतलब सुपर करके चिभी नेक्स आपकी लाइफ होगी तो लच याप mobilis giant लिए इंगृष पढ़ते हैं तो देखिए मेरी कंडिशन क्या होता है इससे इसटार होते हैं अब से सब्सक्राइब इसलिए है नुद्ध सोते हैं ऑब इसमें तीन कंडिशन होती है कि अaldry एक कंडिशन होती है decided if के बाद head का यूजियर ना दूसरी चीफरर की सेटेंस होते हैró में वर का यूस चैएनार पी करूफ संसुए इतिस्द आद की mom के साथ यूज़ हम अलग-लग संटेंसे कब लेकिन दूसा सेंटेंस होता है अब इमेजनरी कंडीशन क्या होती है ये भी दो चीजओं पर यह अगर अगर में अमेरिका में पेदा हुआ होतां तो मुझे अच्छे से इंग्लिश का ठीक है यह मैं English बोल पाता तो ऐसा होता तो फिर वेसा होता मतलब कि condition है इसमें भी किया अगर अमेरिका में पैदा हुआ होता या अमेरिका में पैदा हुई होती तो हम English अच्छे से बोल पाते हमें English पढ़ने की जरूरत नहीं होती यह तो एक चीज़ का होना दूसरी कि यहास कगे होगे तो अब देखिये हैं यहां फिर्फ साथ सब्जेक्ट और सब्जेक्स के बाद हेड़ वर्की सांचर में इनका यूज़ करेंगे लेकिन संट्सेंच सूगा उसमें जो हम जो रहे गी वो रहे वर्ब हो सकती है वर्ट शूट को दिया माइट ठीक है उसके बाद वर्ब की फॉस्पॉर्म आपको पता है कि इनके बाद आपको वर्ब की फॉस्पॉर्म का ही यूज करना है यह मॉडल्स में पढ़ चुके हैं आप लोगों ने मॉडल वाला चैप्टर नहीं देखा है we are Times less logic में तो मिनें वर्ब वाले चैप्टर में मोडल्स ओच्पॉर्ब के में दो भी प्लास है मतलब क्या होता है सबसे पहले यह देख लेते हैं हैं थीक है आप लोगे लिखी जायूँ अब अगर हम इफ के साथ हैड का यूज कर रहे हैं इफ प्लस है है उसके बाद जो सेकेंड सेंडेंस है उसमें वोड़ कुट शूड वोड़ कुट शूड में माइट कुछ भी हो सकता है तो अब देखिए इसके साथ हैड का यूज करने का मतलब यह होता है कि देखिए हैड जो है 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 किसका फॉर्म है हैव का हैड जो होता है वह हैव का पास्फ फॉर्म होता है ठीक है आप हैव जो है मैंने आपको बता रखा है पहले 就到 helping के रुप में और एक में पप के रूप में एक helping 24 के कि रूप में इसाड फोम है इहां पर जो मैंने हेड का यूस किया है Ist कैसे पता करेंगे ठीक है तो helping work में क्या होता है कि helping work जो होती है उसके बाद हमें work कोई भी main work भी use करनी पड़ती है जैसे मैंने यहां पर have use किया है मैंने तो यहां पर फिर मुझे एक main work रखनी पड़ेगी कुछ ने कुछ ने कुछ जैसे I have completed the work, I have done the work, I have eaten the food, I have reached home, ठीक इस टाइब से कुछ ने कुछ मुझे main work भी रखनी पड़ेगी और जब हम have has का use helping man work के रूप में करते हैं तो हम क्या करते हैं कि I के direct बाद हम I मतलब की subject के diet बाद हम have or head का जब use करते हैं और उसका use हम main work के रूप में कर रहे हैं तो उसके बाद direct बाद या तो हम object रख देंगे या हम sentence में जो कुछ भी लिखा होगा वो रख देंगे लेकिन कभी भी इसके बाद main work हम नहीं रखेंगे क्योंकि main work का काम तो यही कर रहा है और जब have जो है वो main work का काम करता तो उसका मतलब क्या होता है होना जैसे की मैं बोलूं I have a pen I have a pen मेरे पास एक pen है ठीक है तो यहाँ पे देखिए I क्या है subject have का use मैंने main work के रूप में किया है ठीक है और a pen जो है वो क्या है object है a pen object है यहाँ पे तो I have a pen का मतलब मतलब यहाँ पे have का मतलब क्या है होना मतलब की मेरे पास एक pen है I have a car she has a dress ठीक है उसके पास एक dress है he has a bike उसके पास एक bike है ठीक है मेरे पास एक pen है car है जो भी आपको बोलना होता है कि मेरे पास यह चीज है मेरे पास वह चीज है तो हम उसके लिए किस करते हैं और है यहाँ व कर नहीं तो सपर क्यों क्यों किया है वह पप्लस हेड कर नहीं है 지금 मतलब कि मतलब की में हम कलपना करते हैं सीफ कलपना कर सकते हैं कि कि अगर इसा होता तो लेकिन वैसा कुछ है नहीं तो यहां पर इफ प्लस हेड का यूज के से जिसे की इसका मतलब क्या होता है इस प्लस हेड का कि अगर या काश मेरे पास होता या होती या होते ठीक है कुछ भी कि काश मेरे पास एक पेन होता तो मैं लिखता या लिखती काश मेरे पास नई व्रेस होती तो मैं पहनती काश मेरे पास पैसे होते तो मैं ख़र्च करता इस टाइप की जो सेंटेंस होते मतलब आपके पास हे नहीं वो चीज लेकिन अगर आपक कलपना कर रहे हो याप म评 anno में अगर में पास ऐसा होता तो मैं इसा करता अगर में फास यह चीज होती तो मैं वह करता अगर में फास कूछ चीजें होतीSaharだ ठीकर तो जैसे चलिए के एक ग्जांबल का आपकोuben वहिसह ड़िया थे यह है है अब देखिए अगर मेरे पास पेसे होते या काश मेरे पास पेसे होते ही तो में तुम्हें तुमें जिसे हमसे कोई पेसे मांगने आता हैं मांनो है ना और हम क्या बोलते हैं कि नहीं अभी तो नहीं है अगर होते तो मैं तुम्हें दे देती या मैं तुम्हें देता तो यहां पर वही बात हो रही है कि इंसने अगर मेंटेयें easy नेशन हो रही है कि अगर मेरे पास पैसे होते अभी तो नहीं है लेकिन अगर होते तो में दूएव दे देता ऊपे यहां पर इफ़ाया है ठीक है उसके बाद सब्जेक उसके बाद हेड हेड का मतलब क्या होना कि अगर मैं पास होता ठीक है का मतलब यहां पर होना मनी अब यह जो सेकेंड सेंटेंस है इसमें मैंने किसका यूज किया है वुड का और वृट के साथ वब की फर्स फॉर्म का अब इसमें एरर कैसे आती है देखिए एरर इसे आती है कि यहां पर इफ ऐहें हैं लेकिन यहां पर हैव नहीं हो सकता क्योंकि इमेजिनरी सेंटेंस है और हम यहां पर हैव लिख देंगे तो अगर होते तो मैं देती थी कै press vehicles है तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि यहां alguma फिर हैzent का यूस्त करना है अगल इमेजिनरीस सोना से तो यहां पर हमिशा हैड का यूस न है अब दूसर रचा कर डिवन की जगी क्या हां आँ गया विल आ गया कि अगर में पास प्रेसे होते तो मैं तुम्हें दे देती वुड आ सकता है केन आ सकता है में आ सकता है शेल आ सकता है ठीक है इसमार आ सकता है कुछ भी आ सकता है तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर इमेजिनली सेंटेंस है यहां पर इफ है इफ के बाद है ठ ठीक है और यहाँ पर जो सेकिंड आएगा वोड़ शूड वड़ कूड शूड या माइट ही आएगा कभी भी विल्षेल कें में इसमर का यूज नहीं होगा ठीक है यह चीजально आपको ध्यान रखनी है चलिकुछ और – सिंटेंश लिखती हूं क leur को बढ खिएप भाएं क घर थाल लुद छैडि को वे र्ंट हो इंग अ वेुλλांड़ ते राध मेरा सब्सक्जिछ आप बरूल फ्यू Complet . If, she, had… Not कि यहां पर नोट्स मतलब की कॉपे किताब अले नॉट्स ठीक है जो नॉट्स होते हैं न वो तो देखो अगर उसके पास वो नॉट्स होते मतलब की कोई special नॉट्स की यहां पर बात हो रही है जैसे आपके घर पर आपकी मदर है और आप से कोई हैल्प मांगने आया है कि नहीं मुझे वो नॉट्स चाहिए और मुझे नॉट्स से पढ़ा दो तो आपकी मदर बोलती ना कि इसके प बात वुड्स फोन ठीक है इस तीस का अपको ध्यान रखना है कि यहां पर है यह नहीं आना चाहिए है यह यह उसके बाद सब्जेक्ट है सब्जेक्ट के बाद है यह इंजिए सेंटेंस है तो आपको लास्ट में वोड्शूड कुड् आइट के बाद वर्की फर्स्वाइब का यूज करना है ठीक है मैंने आपको बता दी है कि यहां तो यहां पूछी जा सकती है यह यहां पूछी जा सकती है ठीक है यह हो गया आपके इस प्लस हेड़ वाले सेंटेंस अब दूसरा आता है इसका मतलब क्या होता है कि अगर में में या कोई भी ठीक है होता है होती होते है तो इसा होता जैसे कोई को बोल जैसे कोई लोग बोलते हैं कि जो भी के जो पीम है उन्होंने किया ही क्या है अगर में पीम होता अगर में देश का पीम बन जाता तो में तो दुनिया ही बदल देता बताओ देश के पीम बनके क्या करते हैं दुनिया बदल देते हैं ऐसा ठीके तो यहां पर अगर में यह होता जैसे कुछ कोई लोग बोलते हैं न कि अगर में हीरो होता हीरोइन होती कहीं का किंग होता कहीं की क्वीन होती अगर में रिच होता अगर में गरीब होता ठीके कुछ भी आपको बोलना ह है तो उसके लिए हम किसका यूज करेंगे इफ प्लस वर का एक चीज का ध्यान रखना है यूज वार विट आल सब्जेक्ट्स है आपको जितने भी सब्जेक्ट्स है सारे ही सब्जेक्ट के साथ किसका यूज करना है वर का यूज करना है वैसे तो जब हमने वाज़ो वर की ये टियों प्रबव करना है और यहां पर आपको जितने भी सब्शेक्ट है सब तो है यह सेंटेश नहीं है इसलिए आपको किसका यूस करना है यहाँ पर यहाँ पर आपको सारे सब्जिक के साथ वर का यूस करना है जैसे कि if I were a queen I would live in a palace यह संटेंस क्या है कि अगर मैं queen होती तो मैं किसी पैलेस में रहती अगर मैं हूँ नहीं ठीक है जैसे imagination करते ना कि अगर हम यह होते तो हम वह करते तो अगर मैं queen होती और 8 वाला क्या था अगर मेरे पास कुछ होता इफ फ्लस है आरा जो भी मैंने थोड़ी दिर Sister, I, sorry, I would love her very much. अब देखिए, कोई-कोई आपके friend रहती है, ठीके, वो आप सोचते हो ना friend के बारे में, या कि यह तो मेरी best friend है, और अगर यह मेरी बेहन होती, तो हम एक घर में रहते हैं, कितने मज़े करती है, ठीके, तो यह वही वाली बात हो जी है, कि if she were my sister, अगर वो मेरी बेहन होती, ठीके, अगर वो मेरी बेहन होती, I would love her very much, तो मैं उसे बहुत प्यार करती, ठीके, और आप पर इसका मतलब क्या हो रहा है, अगर में कुछ भी, यहां पर आप कुछ भी लिख सकते हो, if I were an actress, if I were an actor, ठीके, मैं actor होता, actress होती, मैं PM होता, ठीके, मैं America का President होता, ठीके, कुछ भी लिख सकते हैं, if I were the President of America, तो मैं यह करता, मैं वो करती, ठीके, इस टाइब से आप आपको दे दिया गया, सबको ही पता है कि, he, she, it, or singular subject, जो होते हैं, उनके साथ किसका यूज होता है, was का यूज होता है, यह हमने कहां पढ़ा था, sorry, past continuous tense में, अब आपने तो she के साथ हमेशा से was पढ़ रखा है, तो आप तो word देखकर इसको directly cross कर दोगी, कि नहीं, she के बी वर का यूज होता है, और कहां होता है, वो होता है, conditional sentences में, उसमें से भी imaginary sentences में, वर का यूज होता है, ठीके, तो आपको I के साथ was का यूज नहीं करना है, अगर imaginary sentences होता हो, ठीके, और she के साथ भी was का यूज नहीं करना है, तो यहापको was दिया जा सकता है, यहापको यह यहां पर इस टाइप से स्पेस देकर चार उप्षन पूछे जा सकते हैं वर वाज इज विल ठीक है तो आपको ध्यान रखना है कि आपको imaginary sentences है इस से शुरू हो रहा है उसमें कुछ imagination की बात हो रही है पिछे शुड़ वुड़ कुड या वब की फर्स फोर्म है तो आपको देखते से ही वर का यूज कर देना है ठीक है इफ शी वर मैं सिस्टार आई वुड़ लॉव हर वेरी मच ठीक है इस टाइप से बैसे शुरुर्म हाँ हां एकण यहां यहां पर भी को ही सेम अयरर मीने आपको बताई थी कि यहां पर वुड की जब् prayers की पर दी गई यह जोड़ को रोगा सेंट फॉम थार्ड फॉम देदी गई उड़ की ते विल केन का यूज मैं यूज नहीं को सकता है इसले इनका यूज नहीं हो सकता ठीक है आ अब दिखिए, नेक्स्ट है, इफ, इफ के साथ वर्ब की सेकेंड फॉम, मालब बीच में सब्जेक्ट आता ही है, ठीक है? इसके साथ वर्ब की सेकेंड फॉम, जो सेकेंड सेंटेंस होता है, उसमें वहीं, वोड, फूड, शूट, जो भी, ठीक है? तो अब देखिए, यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है? यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह होता है, इफ प्लस वर्ब की सेकेंड फॉम का मतलब यह होता है, कि अगर एसा, एसा मतलब कुछ भी, एक्स, वाई, जेड होता, तो वैसा होता, ठीक है? अगर एसा हो जाता, तो वैसा होता, ठीक है? तो उसको बताने के हैं, हम कैसे यूज करेंगे? जिसे की, अगर तुम टाइम पर पहुँचते तो तुम्हें ट्रेन मिल जाती, अगर तुमने मुझे, जिसे किसी ने आपको शादी में इन्वाइट नहीं किया है, यह ना, क्योंकि अभी लॉकडाउन में सिर्फ 50 लोगों का चल रहा था, कि शादी में सिर्फ 50 लोगों को सिर्फ 50 लोगों को बलाया होगा, तो तो हमक्या मिल जाती कि तुमने मुझे शादी में बलाया होता कि तो मैं यहा होता, आपने मुलाया ही नहीं, तो पहल आपकरति तो गिला में अजिण से कंडिशन है, आपकर तो इस नहीं नहीं ठीक है इसलिए तो देखिए इफ यू इन्वाइटेड मीं I would come to your party If you invited me, I would come to your party तो अगर ऐसा होता तो वेसा होता अगर तुमने मुझे बुलाया होता तो मैं आजाता तो मैं आया होता वो मैंने एक आपको बताया था कि If you invite me, I will come to your party I shall come to your party तो वो future का था ठीक है उसमें confused मत होना कि अगर तुम बुलाओगे तो मैं आओगी वो real है कि अगर इन future party तो अभी हुई नहीं है, होने वाली है या शादी अभी हुई नहीं है, होने वाली है तो शादी में बुलाओगे तो हम आज जाएंगे ऐसा ठीक है क्योंकि वो तो बीता नहीं है लेकिन ये तो बीच चुका है तो If you invited me, I would come to your party कि अगर तुमने मुझे बुलाया होता, तो मैं आता तो यहां पर यहां पर भी error आ सकती है एरर क्या आ सकती है, invited की जगे invite हो सकता है वो अपकी first phone आपको दे सकते है If you invited me, I would come to your party जब दो तो अगर तुमें क्यों मुझे बुलाओगे, तो मैं आ जाता अगर तो होता नहीं, एक प्रजेंट में चल रहा है और एक pastor में चला गया कि अगर तुम班 जो बुलाओगे, तो मैं आ जाता ऐसा नहीं है, तीक हाँ यहां पर क्या होगा invited me if you invited me I would come to a party ठीक है अब एक को सेंटेस देख लेते हैं if she studied hard she would pass the exam जे सेंटेस देखिए इफ शुटीर हाड अगर उसने अच्छे से पढ़ाय करी होती अगर उसने अच्छे से पढ़ाय कर रहे हैं कि अगर उसने अच्छे से पढ़ाय की होती तो पास हो जाती अब कुछ नहीं हो सकता लेकिन इसा हो जाता तो तो इसा हो जाता ठीक है तो यहां पर भी वही आरा सकती है जो भी दो बार में आपको बता कि इस सेंटेंस में तो वही आरा सकती है कि वोड की जगे विल में आपको देदी अख़ती है यहां पे क्या एर्रा सकती है यहां पर कि वर्प की कि अर्ट वह जाए इसलिए आपको ध्यान रखना है कि इस पर से स्टार्ट हो रहा है वर्प के second form है that means imaginary sentence है ठीक है ओके यह हमारी तीनों ही जो condition थी वो complete हो चुकी है अब इसमें को चीज आती है कि कभी कभी क्या होता है कि sentence में sentence if से start नहीं होता है इसमें एक चीज का धियान रखना कि वो जिसे में पहले वाले sentences में लिखवाए था ना रिएल कंडिशन में कि इस की जगें हम अन्लेस का भी यूस हो सकता है अंट्यल का यूस हो सकता है फिफोर अफ्टव उनका यूस तो सब्सक्राइब यहां पर सिफ और सिफ का यूज होगा और कभी-कभी क्या होता है कि इफ का यूज नहीं होता है और इफ की जगे head या word जो है जो मैंने first or second sentences में आपको बताए था कि if के बाद head और if के बाद word ठीक है कभी कभी क्या होता है कि ये दो टाइप के sentences होते हैं इन में पहले if नहीं आके क्या होता है कि पहले से head और पहले से word का use कर दिया जाता है तो वो भी बिल्कुल सही होता है कैसे जैसे भी एक sentence में आपको लिखके बताती हूँ if I had money I would give it to you एक sentence यह है दूसरा देखते हैं if I were a queen I would leave sorry leave in a palace यह sentence है अब देखी कभी कभी क्या होता है कि यहां पर if नहीं लगाया जाता है ठीक है क्यों क्योंकि इस टाइब से भी हमें sentence को लिख सकते हैं बिना if लगाया है कभी कभी इसमें if का use नहीं होता है तो क्या होता है कि यह जो head है चलिए मैं इसको नीचे लिख देती हूँ यह जो head है इसको शुरू में लिख दिया जाता है इसको subject से पहले आ रहा है इसका यह मतलब बिलकुल नहीं है कि sentence interrogative हो गया है sentence interrogative नहीं हुआ है हमने यहां से कुछ हटाया है इसलिए इसके हैट को लगाया और क्या हटाया है if को we have removed if from here so we have so we put head here right हमने यहां से खिया हमने क्या क्या हमने क्या है यहां पर head को यूज क्या है कि कभी कभी होता है यह को हटा के जो head होता है उसको आगे पुट कर देते हैं subject से पहले तो उसका भी से मतलब निकलता है जो मतलब if वाले sentence का निकलता है वही मतलब इसका भी निकलता है अब वर वाले sentence में भी ऐसा ही होता है कि कभी-कभी if को हटाएके वर को शुरू में use कर लेते हैं अब एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने से हेड को यहां आगे लगा दिया तो इसा मत कर ले ना कि वुड को भी आई से पहले लगा दो अदरवाइस वह सेंटेंस गलत हो जाएगा ठीक है आपको लास्ट वाला जो sentence है उसको as it is रखना है और जो फर्स सेंटेंस है उसमे है या वर सिफ हेड वाले वर वाले sentence को क्या करना है उसमें अगर या आगे भी इफ को हटा कि अगर यह आगे शुरू में ही यूज होता है तो भी यह सेंटेंस सही होता है ठीक है तो यहां पर दिखिए वर आया क्वीन आई वोड लिविन पैलेस कि अगर में क्वीन होती त आपको question mark का यूज नहीं करना है क्यों नहीं करना है क्योंकि interrogative या प्रश्ण वाचक sentences नहीं है यह imaginary sentences है जो कि यह और यह सेम है ठीक है अब इमेजिनरी कंडिशन यहां हमारी complete हो चुकी है इसा वो जो मैंने भी बताया था कि वर और हेड़ वाले sentences में हेर और वर कभी आगया जाए तो इसा एक और sentence बता है ना मैंने आपको कि इफ के बाद आपको वर्प की second form यूज करनी है तो second form को आगे मत लेकर आना जिसे मैंने तीन टाइप के बताएं एक इफ के साथ हेड का यूज के साथ वर का यूज और एक इफ के साथ वर्प की सेकेंड फोर्म का यूज तो second form वाले sentence में हमें कुछ नहीं करना है वह वैसा का वैसा ही रहेगा इफ के बाद subject देन वर्प की second form लेकिन यह जो ऊपर वाले दो बता हैं मैंने head वाले और वाले उनमें head और वर कभी- उनका मतलब सेम निकलता है ठीक है next है impossible condition impossible condition क्या होती है कि कोई काम है अब वो काम क्या हुआ कि वो काम खतम हो चुका है हमारा नुकसान हो चुका है कुछ भी हो चुका है लेकिन हम क्या करते हैं कि हम continuous उसकाम के बार में सोचते रहते ही कि रे यार मैंने ऐसा कर लिया होता तो ज्यादा अच्छा होता तो उससे वो हो जाता ठीक है कि अगर ऐसा मैंने कर लिया होता तो वेसा हो जाता जबकि काम खतम हो चुका है जैसे कि आपने जैसे आप घर से टाइम पे नहीं निकले हैं अब आप जाते हैं रेल विस्टेशन एन ट्रेन क्या होती है चली जाती आपके जाने से पहले ही छूट चुकी होती है डिपार्ट हो चुकी होती है तो आप सोचते हैं कि मैं थोड़ी देर पांच मिन पहले पहुंच गया होता तो ट्रेन नहीं छूटती मुझे ट्रेन मिल जाती तो यही कंडिशन यहां पर है कि चुट चुट के लेकिन आप उसके बाद सोच रहे हो कि अगर ऐसा हुआ होता तो मुझे ट्रेंड मिल जाती तो इंपॉसिबल कंडिशन उसको बोलते हैं कि वह काम पहले हो चुका है अब दुबारा नहीं हो सकता ट्रेंड तो चुट चुट के अब आपको दूसरी ट्रेंड अगर थोड़ी देर पेले एसा हिए वह कर लेते तो बसंप काम का दूबारा होना पॉसिबल नहीं है लेकिन हम सोच वाल में सोच सकते हैं कि अगर ऐसा हो गया होता तो वैसा होता अब इसमें क्या होता है कि इसका जो structure होता है वो होता है कि यहीं के बाद खालों और हैड के बाद वब की सब्सक्राइब हैं ऐसने छानी रखना कि यहां चीजे का दिखना कि सेंटेंसे तो गनिशन तो व्यस्से बाइनिंज भी इसमें होगा और जब दूसरा सेंटेंस ओगा तो वहां पर क्या होगा वुड़ कुड़ शूड़ हाँ है है माइट है ठीकर बुट हैं वब की थर्ड फ्र्म शुप कोड़ हैं वब की थर्ड फ्र्म शुट हैं थर्ड फ्र्म एंगमाइड है कि ठीक है कि जब भी इस टाइब कर सेंडेंस होता है जिसमें इफ हो हैड हो तो यहां पर मेंवब की थार्ड फोर्म हो तो लास्ट में देखिए वहाँ पर एक क्या था एक था इफ उसके बाद था सब्जेक्ट वह जो मैंने इमेजी नरी कंडिशन में समझाया था देखना उ और कि अंफे के बाद किया था है था और है ऐड के बाद कुछ भी ऑब्जेक्ट था ठीक है इफ अऑ Ao bahre if she had not ठीक है इस टाइब से लेकिन यहाँ पे क्या है यहाँ पर हेड है हेड के बाद वापस main verb है और main verb की third form है तो जब भी इस टाइब का sentence आता है आपको क्या करना है अब यहाँ पर हेड और हेड के साथ वापकी third form है तो जो second sentence होगा उसमें सिफ आपको would, should, could का ही use नहीं करना है would have, could have, should have, might have का use करना है और अगर कहीं पर have main verb की तरह असोई helping verb की तरह आ गया है चाहे वो would, could, should, might या will, shall, can में किसी के भी पीछे लगा हुआ हो have का ध्यान रखना कि have कहीं पर भी helping verb की तरह यूज हो रहा है has, have, had कुछ भी, चाहे वो किसी के भी पीछे लगा हुआ हो चाहे will have हो, shall have हो, may have हो, can have हो, would have, could have, should have, might have कुछ भी हो, अगर have आ गया है helping verb की तरह तो उसके बाद हमेशा verb की third form का use ही होगा यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, head है, head के बाद verb की third form, उसके बाद would have है और वापस यहाँ पर verb की third form, ठीके, अब देखिए तो इसमें और उसमें confuse मत होना, आप लोग यह लिख लिजिए, मेरेस कर देती हूं इसको इसके बाद बाद आप लोग के लिए। If you had informed me, I would have taken some steps. अब देखिए, If you had informed me, if subject, subject के बाद head as a helping verb, informed main verb की third form, I, ठीके, मालब यहाँ पर subject और नहीं है, उसके बाद would have taken, taken क्या है, main verb की third form, some steps की जएके, some action कर लेते हैं, अगर तुमने मुझे पहले inform कर दिया होता, तुम्हें कुछ action लेती, या कुछ action लेता, जैसे आपके साथ कोई भी कहीं भी घटना हुई, ठीक है, आप कभी घर वालों को कुछ बताते ही नहीं हो, जैसे किसी किसी के साथ कुछ बुद बुरा हो जाता है, और घर वालों के डर के मारे घर वालों को लोग कुछ बताते ही नहीं कि नहीं, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ऐसा हुआ वैसा हुआ कुछ भी, तो उसके बाद फिर जब हम किसी को बताते हैं, या घरवालों को बताते आए तुछ बुत देर बात तुम किसी को इनफॉर्म करते हो तो पुलिस वाले या कोई भी भी बोलते है ना कि अगर तुम ने पहले मुझे बता दिया होता हम कुछ एक्षन लेते अब तो कुछ हो यह नहीं सकता ठीक है तो वही बात यहां पर हो रही है कि इसको पकड़ना पॉसिबल नहीं है इसलिए इसको क्या वो लजाता है इंपॉसिबल कंडिशन मालो तुम एक महीने बाद बता रहे हो पुलिस को कि होगा भी सही लेकिन पता नहीं कौन चोर था कैसे पकड़ा जाए सब कुछ बहुत ही सस्पेंस में होगा है तो अब यहां पर आपको करना क्या है चलो चोरी तो नहीं हुई है घर में लेकिन करना क्या है कि यहां पर आपको एसी कंडिशन का एसी कंडिशन जो जिसको वाप कि थार्ट फॉwn कहामु यू entfer काूरे हैं अब इसमें हैर कैसे पूछी जाएगी ठीक है यहां पर हैं यहां पर B कि पॉंतरहं सकती है और यहां पर जाइस संटेंस न गया तो सिभ्या और सब्सक्राइब लिए गया कि I would I would take some action ऐसा कर लिए गया जैसे आपने पहले पढ़ा था ना कि वोड शूड कुड माइट इन सब के बाद किसका यूज होता है हमेशा वापकी फर्स फॉर्म का यूज होता है तो आपके मुन में क्वेशन यह भी आ रहा होगा कि यहां पर फी थर्ड फॉर्म क हमेश किया है और है बाद हमने वर्ब की फर्ड फॉर्म का यूज किया है मुट के बाद डारेक्ट टेकन नहीं लिखा है और है इफ यूज है यूज है if you have reached the station on time you would have get the train sorry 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 I don't know I'm sorry you don't think we're going to make it I'm not going to go to the house get me so he is लेकिन गेट का ऐसा है कि गेट का third form got भी होता है, gotten भी होता है, ठीके, तो मैं आप मैं दो लिखूंगी तो आप यहां confused हो जाओगी, इसलिए मैं यहां पर लिख लेती हूँ, caught the train, ठीके, अब देखो, if you had reached the station on time, अगर तुम time पर station पहुँच जाते, you would have caught the train, तो तुम्हें train मिल जाती, ठीके, तुम train पकर लेते हैं, मतलब की, तुम train में बेट जाते, caught क्या है, catch का third form है, catch जो होता है, उसका third form है, और reach जो है, वो reach का third form है, ठीके, तो if you had reached the station on time, अगर तुम time पर station पहुँच जाते, you would have caught the train, तुम train पकर लेते, लेकिन हुआ क्या, अब कुछ करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि, वो इस्टेशन लेट पहुचा है, और train और चूट चुकी है, तो अब कुछ नहीं किया जा सकता, लेकिन सिर्फ सोचा जा सकता उस condition के बारे में, कि अगर इसा हो गया होता, तो अच्छा होता, ठीक है, तो इस टाइप की कंडिशन को बोलते हैं, इंपोसिबल कंडिशन जिसमें हमारे साथ कुछ नहीं कुछ हो चुका होता है, यह बाद में बस हम पच्ता सकते हैं, ठीक है, विकन रिग्रेट ओनली कि अगर इसा होता, तो अच्छा होता, ठीक है, तो तो अपकी फासों सिप्रिच दे दिया, अब यहां सेकेंड सेंटेंस में बुड की जगे will कर दिया, will have गधिया माझ लो, will have got the train कर दिया, ठीके, have की जगे यहां पर भी head कर दिया, caught की जगे catch कर दिया, तो किसी भी टाइप से error दी जा सकती है तो इस चीज़ को अपको ध्यान रखना है यह आपकी सारी ही जो conditional sentences थे जिसमें real condition, imaginary condition और impossible condition यह सारे sentences और tense का जो chapter है वो अच complete हो चुका है I don't think कि अभी उसमें कुछ भी बचा हो अगर आपको कुछ भी doubt है कि नहीं मैं उसमें ये tense के पूरे topic में से ये चीज़ बच गई है तो आप comment box में लिख सकते हैं ठीक है तब तक के लिए आप revise करते रहे हैं और pedagogy के videos बहुत ही जल्दी आने वाले हैं आपकी exam की date भी में से आगे बढ़ गई हैं तो आप आराम से थोड़ी और अच्छे से पढ़ाई कर सकेंगे ठीक है तो अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा और खुब मेंनत कीजिए तब तक के लिए बाई